cbse के फाइनल Result का इंतज़ार कर रहे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Govt Exams Adda में। जो गार्जियंस हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, हम उनका भी सादर अभिनंदन करते हैं और बताते हैं कि किस तरीके से cbse का Result अब रेडी हो चुका है और weightage moderation grace marks policy पर फाइनल अपडेट्स मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। कुछ गुड न्यूज़ मिलेंगी और थोड़ी सी बैड न्यूज़ आप बच्चों के लिए हैं, तो वीडियो को लास्ट तक आपको पूरा देखना है क्योंकि ये सारी अपडेट्स हमारी ऑथेंटिक सोर्सेज से हैं जो कि cbse से संबंधित हैं। और आप हमारे वीडियोस को अगर देखेंगे तो पिछले वीडियोस अगर चार पांच देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितनी ऑथेंटिक अपडेट्स हम देते हैं। लेकिन बच्चों, इस बार आपको cbse से क्या-क्या उम्मीदें हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये लास्ट टाइम मैं आपसे कह रहा हूँ, इसके बाद तो आपका Result ही आ जाएगा। उसके पहले आपको ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है और कोशिश करनी है आपको कि cbse के बारे में इसको ट्विटर पे भी आप ट्वीट ज़रूर करें, लेकिन ये कमेंट कर दीजिए कि आपको क्या लगता है cbse इसमें से आपको क्या दे सकती है, बेस्ट ऑफ हैदर टर्म का तोहफा, moderation policy, grace marks या ये सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं। कमेंट ज़रूर करिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि कई सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करता हूं, आप पूरी वीडियो नहीं देखने की वजह से वही चीज़ कमेंट करते हो और बार-बार पूछते हो। तो बच्चों, इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप बहुत अच्छे अंकों से पास होंगे, ऐसा हमारा आशीर्वाद आपके लिए है। बच्चों, आओ शुरू करते हैं और जानते हैं कि cbse class 10th और ट्वेल्थ का Result डेट क्या फाइनल हुआ है, कब आएगा आपका Result. अब बहुत से लोग तो आज ही कह रहे हैं कि आएगा, चार जुलाई को कह रहे थे कि आएगा, मैंने कहा नहीं आएगा। तेरह जुलाई को कह रहे थे आएगा, मैंने कहा नहीं आएगा, और अभी तक आपने देख ही लिया होगा कि Result नहीं आया। बच्चों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो दिन में पांच वीडियो बनाते हैं, रोज़ नई नई नोटिसेस बताते हैं और बच्चों को उन लोगों ने परेशान कर रखा है। बच्चों, मैं पहले भी कहता रहा हूं कि ऐसे चैनल्स को आप मत देखो और परेशान मत हो, आज भी Result नहीं आएगा। ऐसा मैं पहले भी बता चुका हूं, इसका कुछ कारण है। और अगर मैं इसका प्रूफ आपको दिखाऊं तो थोड़ी सी, मतलब अगर मुझ पर विश्वास नहीं है तो जो ब्रांडेड न्यूज़पेपर्स हैं ना, इनके बारे में आओ मैं दिखा देता हूं कि ये लोग क्या कह रहे हैं। देखो बच्चों, मैं शुरू से ही कहता आ रहा हूं कि हमेशा मैं आपको ऑथेंटिक न्यूज़ देता हूं और ये लोग भी अब हमारी ही बात बोल रहे हैं जो मैं आपसे पहले कहता था कि भाई जुलाई एंड से पहले पॉसिबल नहीं है। इन लोगों ने पहले खूब हल्ला किया कि भैया चार जुलाई को Result आ सकता है, और बच्चों देखो अब ये क्या कह रहे हैं कि ये जुलाई एंड में आ सकता है। ये बात ये भी अब बोलने लगे क्योंकि इनको भी अब वो सोर्सेज से पता चल चुका है कि Result कब आएगा।
तो देखो बच्चों, cbse पर इस टाइम बहुत ज़्यादा प्रेशर है एजुकेशन मिनिस्ट्री का, और वो लोग कह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी Result दीजिए, क्योंकि बच्चों का जो एडमिशन प्रोसेस है क्लास ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ के बाद में वो शुरू हो चुका है। उनसे मांगा जा रहा है मार्कशीट दीजिए, डिग्री दीजिए, और क्लास इलेवेंथ का भी कोर्स पीछे जा रहा है, बहुत सारे बच्चों का एडमिशन नहीं हो पा रहा है। तो अब ये डिसाइडेड हुआ है कि जितनी जल्दी हो सके Result दे दीजिए, और third week, third week of July को टारगेट दिया गया है कि थर्ड वीक ख़त्म होते होते Result आ जाना चाहिए। देखते हैं किस दिन Result आता है, लेकिन जो हमें सूचना मिली है बच्चों वो ये मिली है कि 25 से 27 जुलाई के बीच में Result आएगा। हालांकि कुछ अभी टेक्निकल चीज़ें ऐसी हैं जो सॉल्व नहीं हो पाई हैं, जिसकी वजह से Result डिले हो रहा है। तो अभी 8 से 10 दिन आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है Result के लिए, और उसके बाद में Result आपको मिल जाएगा। तो ये जो डेट्स हमें पता है वो हमने आपको बता दिया। अब आइए बात कर लेते हैं कि वेटेज क्राइटेरिया क्या फाइनल हुआ है। शुरुआत से ही बच्चों 30-70 का वेटेज क्राइटेरिया मांगा जा रहा था। उसके बाद में लोगों ने कहा कि नहीं, 30-70 सही नहीं है, अब हमें इक्वल वेटेज क्राइटेरिया चाहिए। कुछ लोगों ने कहा कि भाई 70-30 का वेटेज क्राइटेरिया हमको चाहिए। कुछ उसके बाद में सबसे ज़्यादा जो मांग हुई वो बेस्ट ऑफ आइदर टर्म्स की मांग हुई बच्चों, और इसके बारे में कई सारे ट्रेंड्स करवाए गए ट्विटर पर। लेकिन बच्चों अनफॉर्चुनेटली जो चीज़ मुझे पता चली है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हालांकि मैं दिल से ये चाह रहा हूँ कि आप लोगों को बेस्ट ऑफ आइदर टर्म का वेटेज क्राइटेरिया मिल जाए। अगर आप भी चाह रहे हैं तो अभी कमेंट कीजिए बीईटी लिख करके कि I support BET, comment box में लिखिए। बच्चों मैं भी यही चाह रहा हूँ, लेकिन 3 से 4 रीजनल ऑफिसेज में मैंने कंफर्म किया और उन लोगों ने कहा कि ये वाला वेटेज क्राइटेरिया इस Result में आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये जो Result तैयार हो रहा है उसमें इक्वल वेटेज दिया गया है, किसी का नंबर किसी भी टर्म में ना तो कम हुआ है ना ज़्यादा है। जितने का आप करके आए थे, जितना मिला है उसी को इक्वल वेटेज दिया गया है। इसी को आप 50-50 भी कह सकते हो और इसी को आप 100-100 भी कह सकते हो। तो ये चाहे 100-100 को हो, 50-50 को हो, ये सब के सब मिल करके बना हुआ है इक्वल वेटेज क्राइटेरिया। मतलब टर्म 1 का और टर्म 2 का जो जितने जितने नंबर आपको मिले हैं उतने उतने मार्क्स ही मिलेंगे, कोई भी कमी या ज़्यादा नहीं हुआ है। ये चीज़ हमें पता चली है और कई सारे ऑथेंटिक सोर्सेज से पता चली है। तो उम्मीद ये है कि इस बार आपको इसी के आधार पर Result मिलेगा। हालांकि अभी भी अगर आप एक बार कोशिश करें और बीईटी को लेकर के ट्रेंड करवाएं तो हो सकता है कुछ हो जाए, लेकिन चूंकि Result फाइनल हो गया है तो अब इसमें कुछ हो पाएगा इस चीज़ की संभावना बहुत ही कम है बच्चों।
दूसरी चीज़ जो सबसे शॉकिंग है बच्चों के लिए और हमारे लिए भी, क्योंकि लास्ट तक कहा जा रहा था कि इस बार बहुत ही विपरीत परिस्थितियों में बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है टेंथ और ट्वेल्थ का, कोरोना बीच में डिस्टर्ब किया, पढ़ाई डिस्टर्ब हुई, इन बच्चों की नाइन्थ की और इलेवेंथ की पढ़ाई भी ढंग से नहीं हो पाई थी कोरोना की वजह से, इसलिए moderation policy का फ़ायदा इनको मिलना चाहिए था। लेकिन जितने लोगों से मैंने बात किया, चाहे वो सिटी कोऑर्डिनेटर्स रहे हों, चाहे वो रीजनल ऑफिसेज रही हों, हमारे कुछ ऐसे भी सोर्सेज हैं हेडक्वार्टर में cbse के जिन्होंने बताया कि भैया moderation policy इस बार भी फॉलो नहीं हुई है और ना ये लास्ट टाइम फॉलो हुई थी। इसका मतलब ये है कि बच्चों को इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसमें होता ये था बच्चों की आपके मार्क्स मान लिया आपके 85 आए हैं तो 95 हो जाते थे, 80 आए हैं तो भी 95 तक बढ़ा दिए जाते थे, ये फ़ायदा बच्चों को मिल जाता था। लेकिन इस बार ये कहा जा रहा है कि इसका फ़ायदा नहीं मिला है। ठीक वैसे ही जैसे बोनस मार्क्स के बारे में टर्म वन के बच्चे बहुत ज़्यादा हल्ला कर रहे थे और अंततोगत्वा बोनस मार्क्स नहीं दिया गया, तो वही हाल हुआ है moderation policy को लेकर के। हालांकि Result आने दीजिए, सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। हम तो ये चाह रहे थे और अभी भी हमारी ये इच्छा है कि आप सभी लोगों को इसका फ़ायदा मिलना चाहिए ताकि जो पढ़ाई का नुकसान हुआ है उसकी पूर्ति इससे हो पाए। एक चीज़ बच्चों सुनने में आ रहा है कि कुछ लोग बता रहे हैं कि ग्रेस मार्क्स बच्चों को मिला है, जो बच्चे फेल हो रहे हैं या जिनको दो चार नंबर तीन नंबर से फेल हो रहे थे उनको इसका फ़ायदा मिला है, लेकिन सिर्फ एक ही टर्म में मिल रहा मिला है या एक ही सब्जेक्ट में मिला है बच्चों, ऐसी बात सुनने में आ रही है। हालांकि Result आने पर ही कंफर्म होगा कि किस टर्म में मिला है या किस मतलब उसमें मिला है सब्जेक्ट में और कितने नंबर तक मिला है। इसके लिए cbse चूँकि कुछ ऑफिशियल नहीं बताती, इसलिए इसका वेट करना होगा कि ग्रेस मार्क्स पॉलिसी के हिसाब से आपके नंबर कितने बढ़े हैं या कितने सब्जेक्ट में आपको इसका फ़ायदा मिला है बच्चों। अब आप सोच रहे होंगे कि कई सारे बैड न्यूज़ मैंने सुना दिए, चाहे moderation policy का हो, वेटेज क्राइटेरिया का हो। बच्चों ये बैड न्यूज़ है या गुड न्यूज़ है, ये तो सही बात है, अगर आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा तो बैड ही न्यूज़ है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि इसका भी फ़ायदा आपको मिले, इसका भी फ़ायदा आपको मिले moderation policy का और ग्रेस मार्क्स का तो आपको मिलना ही चाहिए। लेकिन बच्चों अब एक्चुअल में जो गुड न्यूज़ है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे बड़ा गुड न्यूज़ ये है कि जो नॉर्थ इंडिया के बच्चे होते थे, जैसे यूपी का मतलब जो प्रयागराज रीजन है, या बिहार के बच्चे यूपी, बिहार, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, दिल्ली के बच्चे होते थे, इधर, अ, मध्य प्रदेश के बच्चे होते थे, उड़ीसा के बच्चे होते थे, इन बच्चों का Result बहुत अच्छा नहीं आता था। अगर हम दिल्ली की बात छोड़ कर छोड़ दें तो दिल्ली रीजन का Result ठीक ठाक आता था, बाकी रीजन का Result अच्छा नहीं आता था। लेकिन बच्चों इस बार परिस्थितियाँ कुछ अलग हैं। सुनने में आया है कि इन रीजन्स का भी Result बहुत अच्छा आ रहा है, बहुत अच्छे से नंबर मिले हैं बच्चों को और पास होने वाले बच्चों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है। दूसरी गुड न्यूज़ ये है बच्चों, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो डेटा चूँकि Result बन चुका है तो बातें पता चल रही हैं कि जिन बच्चों का कंपार्टमेंट थर्ड का एग्ज़ाम था या जिन बच्चों का प्राइवेट एग्ज़ाम था, इनमें से बहुत सारे बच्चे पास हुए हैं। हालांकि प्राइवेट एग्ज़ाम के ज़्यादा बच्चे पास नहीं हुए, मतलब जितने पहले 50 परसेंट से कम पास होते थे ऐसा सुनने में आता था, लेकिन इस बार 70 से 80 परसेंट के आसपास बच्चे पास हुए हैं। कंपार्टमेंट में ज़्यादातर बच्चे पास हो गए हैं। इन लोगों को सिर्फ एक ही एग्ज़ाम देना था, उसका फ़ायदा इन लोगों को मिला है। और सबसे ज़्यादा फ़ायदे में रहे हैं इम्प्रूवमेंट वाले बच्चे, क्योंकि एक एग्ज़ाम का थोड़ा सा सिलेबस दे करके और उन पर इनका मतलब एक Term 2 का एग्ज़ाम इनका अच्छा गया, इस वजह से इन लोगों के मार्क्स इस बार खूब अच्छी तरीके से बढ़े हैं, ऐसा सुनने में आया है बच्चों। एक और गुड न्यूज़ मैं आपको दे दूं, जो ओवरऑल मार्क्स आते थे हर साल, उससे ज़्यादा अच्छे मार्क्स बच्चों के इस बार आए हैं। भले ही एग्ज़ाम दो बार में हुआ, जिस भी तरीके से हुआ, तो ओवरऑल Result भी आप लोगों का बहुत अच्छा आने वाला है। जितना एक्सपेक्टेड है उससे अच्छा ही आएगा बच्चों, ये चीज़ें सुनने में आई हैं। लेकिन और भी अच्छा आता अगर बेस्ट ऑफ आइदर टर्म की पॉलिसी, मतलब ये वेटेज क्राइटेरिया मिल जाता और मॉडरेशन पॉलिसी मिल जाती आप लोगों को, तो कम से कम 60 से 70 नंबर के आसपास का फ़र्क आपके Result में पड़ जाता, जो कि सुनने में आ रहा है कि ये दोनों चीज़ें शायद नहीं मिल पाई हैं, इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम है। बहरहाल हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं कि आपका Result अच्छा आएगा। अगर आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है तो अभी कमेंट बॉक्स में लिखिए जी ई ए, ताकि हमें पता चले कि हमारी वीडियोज़ को आप कितना सीरियसली लेते हैं। हमारी तरफ से आपके अच्छे Result की ढेर सारी शुभकामनाएँ। All the best, may God bless you. Thank you for watching this video.